दानापूर में बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ के बाद बेटी को शारेरिक और मानसिक रूप से मजबूत बनाने के ओदेश से फुलवारी शरीफ के एक विद्याले में राजस्तर ये कराट्य चैंपियंशिप का आयोजिन किया गया इस कारिक्रम में बिहार के वैशाली गया बकसर खगडिया, पटना सहीत आधा दर्जन से अधिक जिलुक से 150 चातर चात्राओं ने हिस्सा लिया कारिक्रम में ट्रेनर निशा पाल ने बताया कि अगले महीने की लड़किया पश्ची मंगाल में आयोजित होने वाली कराटे चैंपियंशिप में भाग लेंगी इसके अलावा जल्दी इने दूबल में आयोजित होने वाले खिराटिक चैंपियंशिप की तयारियों के लिए लगाया जाएगा निशापाल ने बताया कि आज जिस तरीके से महौल बनते जा रहा है वैसे इस्तिती में लड़कियों को बच्चाने पढ़ाने के अलावा उन्हें शारिरीक और मानसिक रूप से मजबूत करने की भी जरूरत है ताकि लड़कियां आत्मरक्षा के लिए शारिरीक और मानसिक रूप से तयार रहें मैं स्टेट खेल रही हूँ, मैं आगे भी ऐसी खेलना चाहती हूँ स्टेट, नैशनल, इंटरनाशनल और ओलंपिक भी मैं खेलना चाहती हूँ, मैं इंडिया का नाम रोशिन करना चाहती हूँ कौन से क्लास में पार्टी और किना तरी प्रेक्टिस करते हूँ मैं कम से कम तीन घंटा मेरे एस्सूशियेशन में चलता है और एक घंटा सेल्स में चलती हूँ मैं आठ साल का हूँ और मैं एक घंटा, मैं दो घंटा प्रेक्टिस में मेरे चल जाता है और दो घंटा क्लास में चल जाता हूँ कब से तुम प्रेक्टिस करता हूँ? मेरा एक साल हो गया शर यहां पे कराटे का आयोजिन चल रहा है जो कि गर्ल्स बॉइज और बच्चे का इवेंट हो रहा है यहां पे सर यह स्टेट है सभी जगह से बच्चे यहां पे खेलने आए लम्शम यहां पे सौ से उपड़ी बच्चे अभी तो पूरे पटने का बच्चे हैं और जैसे बागलपूर हो गया मुझापार्पूर हो गया अदर अदर डिस्टिक्स से भी आए बच्चे यह तो ओपिन बिहार इंटरे स्कूल जैंगे जो आज करते हैं जो हो रहा है जो है कि अधिया सबसे पहले पेरेंट्स वह ए अवेर होना पड़ेगा दिए बच्चा अगर कहाली दिमाग सातान का घर होता है बच्चा अगर खाली दिमाग कहीं बैठेंगी तो वह कहीं सर्किल के द्वारा वो नसे के आदि बनेंगे तो पेरेंट्स को चाहिए किसी ने किसी गेम में खासका कराटे ही नहीं बोल रहा हूं है किसी गेम में बच्चों को इंगेज करना तो एजुकेशन और स्पोर्ट्स जब आएगा न तो बच्चे का माइंड क्लियर हो अच्छे बच्चे आएं जो कि असना से क्या दिदे दिन मेर बैठके उसको गांजा पीना है बट वो आज मेरे पास है ना हज गारेंटी करते हैं कि वो बच्चा टच नहीं करता है और उसके साह टच तो दूर की बात हो गई वैसे लोग के साथ जाना पसंद नहीं करता है क कि खो अज़ कि खुछ नहीं करता है